आप देख रहे हैं उज्वल भारत समाचार खबर वही जो है सही महराश्ट्र में इसी साल के अंत में होने वाले विधान सभाचनाव से पहले सियासी दलों ने अपनी तयारियां तेज कर दी है तमान नेता इन दिनों लगातार लोगों के बीच में नजर आ रहे हैं राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री और शिवसेना यूबीटी के नेता उद्धव ठाकरे रविवार को शिर्डी पहुँचे और एक सम्मेलन को संबोधित किया इस दौरान उद्धव ठाकरे ने पुरानी पेंशन योजना को फिर से लागू करने की मांग कर रहे सरकारी कर्मचारियों के सम्मेलन को संबोधित करते हुए उनकी मांग का समर्थन किया और कहा कि हमारी सरकार बनती है तो पुरानी पेंशन योजना फिर से लागू होगी उद्धव ने खुद को दौर से किया अलग उद्धव ठाकरे ने कहा कि उन्होंने कभी मुख्यमंत्री बनने का सपना नहीं देखा था और अब भी नहीं देखता हूँ ठाकरे ने कहा मैंने मुख्यमंत्री बनने का सपना न तब देखा था न अब मैं सत्ता से सन्यास नहीं लूँगा मुझे कोई भी सत्ता से बर्खास्त नहीं कर सकता उनके इस बयान के बाद सवाल उठ रही है कि NCP, सपा और कॉंग्रेस से मुख्यमंत्री उम्मीद्वार घोशित करने का आगरा करने के बाद क्या उधव ठाकरे ने यह कहकर CM की दोड से खुद को अलग कर लिया है कि उन्हें CM बनने की कोई आकांक्षा नहीं है उधव ने कहा याद रखें जिने हम परिवार मानते थे उन्होंने विश्वास घात किया है जिन लोगों ने मुझे धोका दिया अगर वे अपनी माश शिवसेना पर हमला कर सकते हैं तो वे आप पर हमला नहीं करेंगे इसलिए मुझे यह उसरकार नहीं चाहिए मेरा मुख्यमंत्री बनने का सपना नहीं ठा और अब भी मेरा वहाँ सपना नहीं है मेरे लिए महराष्ट्र की जनता महत्वपूर्ण है आपको बता दे कि पिछले महीने ही उद्धव ठाकरे ने मांग की थी कि महाविकास अगाडी MVA का CM का चहरा जीती गई सीटों की संख्या के आधार पर तै नहीं किया जाना चाहिए MVA की रैली में उद्धव ने कहा कि MVA के वरिष्ट नेताओं किसी भी नाम की घोशना कर दें वह उनका समर्थन करेंगे दूसरी और महराष्ट्र कॉंग्रेस के अध्यक्ष नाना पटोले ने स्पष्ट किया था कि इस तरह के फैसले दिल्ली में पार्टी के शीर्ष नेता लेते हैं तब तक MVA ही एक मात्र चहरा है पुरानी पेंशन स्कीम करेंगे लागू उद्धव ठाकरे ने दोहराया कि अगर विधान सभा चुनाव के बाद राज्य में महाविकास अगाडी, NCP कॉंग्रेस और शिवसेना UBT की सरकार बनती है तो पुरानी पेंशन योजना को फिर से लागू किया जाएगा उद्धव ने कहा इससे पहले सुभाश देशाई बोल रहे थे कि राजनेताओं को कितनी पेंशन मिलती है उन्होंने उलेख किया कि पूर्व सीएम के रूप में मुझे कितनी पेंशन मिलेगी मैं सेवानिवरित नहीं हूँ कोई भी मुझे सत्ता से सेवानिवरित नहीं कर सकता मैं सत्ता में रहूं या नहीं मुझे लगता है कि मैं लोगों के समर्थन से सशक्त हूँ बाला साहब ने कभी सत्ता का पद नहीं संभाला लेकिन लोगों के समर्थन के कारण उनके पास ताकत थी वोक्स में साजा जरूर देजे इजाज़त नमस्कार आप देख रहे हैं उज्वल भारत समाचार खबर वही जो है सही